Hello students, welcome to my channel So students, जैसा कि आपके BA first semester में जो आपका political science है जो आपका राजनीती विख्यान है तो उसकी class मेरे चैनल पर start हो गई है और आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं unit number 5 देखिए NEP 2020 के according जो आपका new syllabus है तो this syllabus की वीडियो में upload कर चुकी हूँ और मैंने आपके कई सारी units को complete के ला लिया है तो आज की वीडियो में हम unit number 5 को पढ़ेंगे आपका unit number 5 है संग काल पालिक का एवं विधान का तो इस आपकी unit में आपका जो पहला topic है वो है राश्ट पती अगर आपने अपना syllabus नहीं देखा है तो syllabus देख लीजेगा मैं आपको political science की playlist की link दे दूँगी उसमें सभी वीडियो और syllabus आपको मिल जागा तो आप देख लीजेगा कि आपको क्या क्या चीजी पढ़नी है तो देखिए आपका जो पहला topic इसमें है वो है राश्ट पती तो राश्ट पती के बारे में हमें पढ़ना है तो देखिए देखिए जो संसत होता है तो संसत के तीन अंगों होते हैं राश्ट पती लोकसभा और राजसभा तो जो राश्ट पती है वो कारेपालिका का वैधानिक प्रमुक होता है और लोकसभा जो है वो निम्न सदन होता है या फिर लोकप्रियस सदन होता है संसत का और जो राजसभा होता है वो संसत का उच्छ सदन होता है तो आए राश्ट के बारे में पढ़ते हैं देखिए भारती सन्विधान का जो अनुच्छेद बावन है उसके अनुसार भारत का एक राश्टपती होगा यानि कि भारत का एक राश्टपती होगा किस अनुच्छेद के अनुसार बावन के अनुसार राश्टपती भारती संकी कारपालिका का व सथारवारी परियूग मंत्री परिष्यत की सलाहं ilið यानि देख यह की जो पर राश्पती होता है वहाधानिक प्रधान होता है देखिए सन्वीधान द्वारा राष्टपति को ने वयापक शक्तियां दी गई हैं लेकिन वह इन शक्तियों का जो यूज है तभी कर सकता है जब मंत्री परिशत की सला परीवों अपनी शक्तियों का यूज कर सकता है और मंत्री परिशत की जो भी सला होगी कि जो भी उनका फैसला होगा उसको राश्ट के कौ Security करूं ना ऊगा अब राश्ट कर पाष्ट कर मानने के लिए पूरी तरह बात दे आ हुए अब हम पढ़ेंगे आपहम देखेंगे किस संग की कार्ड़ी पालिका कईसी कह अती है सबसे पहले राश्ट पती उनके बाद उपराश्ट पती होते हैं फिर प्रधान मंत्री और फिर इनके बाद मंत्री परिश्र फिर राज्ञ 맞़ मध़ेर यह आज संग की कार्या पालिका और हम दिखेंगे कि राश्ट पती कंपतर लेने की रास्ट पति बनने के लिए क्या क्या योगतां होना है फिर फब्राइब से पहली का नागरिक होना चाहिए जिस वहीं वैक्ति बंच सकता है जो भारत का नागरिक होगा और उसकी जो उमर होगी वह 35 वर्सका यूपुरी पेली कंप्लीट कर चुका होगा तीप própria 50 साल से पहले वह राष्ट्पती के पत पर नहीं हो सकता ओर देखिए लोक सबाता सधस्य किसे और होसकता हो सकता है उसमें इसहारी योगता होनी होगा तभी वो राष्टपती बन पाएगा तो राष्टपती पद की योगताएं अक्सर एक्जाम में पूछी जाती है तो इसको याद रखिएगा अब हम देखेंगे अगली एडिंगे राष्टपती का निर्वाचन कैसे होता है तो देखिए भारत की सन्विदांग का जो अनुछेच चवण है उसके आनुसार राष्टपती का निर्वाचन एक निर्वाचक मंदल द्वारा किया जाएगा जिसमें पहला है कि संसत के दोनों सदनों के निर्वाची सदस्य होंगे यानि दो संसत की दोनों सदन यानि लोकसभा और राजसदा की सभा में जो सदस्य है वह सममिनित होंगे अगली हेटिंग राष्टपती का कारेकाल राष्टपती आक्सर इकजाम में पूछा जाता है तो इस वह पांच वर्च का होता है लेकिन अधर वो चाहे तो पांच वर्च से पहले भी त्याग पत्र दे सकता है देखिं के महाभीयोक के बारे म उसके उनसार राष्ट पती द्वारा अगर सन्विधान का उल्लऺन किया जाएगा तो सन्विधान में दी गई जो वरस्ता है उसकी जासेरन पर महाभीयोग लगाए कर उसे अरफ़ cooler जा सकता है यनि की राष्ट पती को अरफ़ाया जडा सकता है और यहां पर ज्यादा राष्टपती का जो अस्थान है वो खाली नहीं रह सकता छे महीने के अंदर ही नए राष्टपती का निर्वाचन होना अनिवार है और अगर जो नया राष्टपती जिसका निर्वाचन होगा तो उसका अपना वहां से नया कारेकाल शुरू होगा और फिर वहां से लेकर 5 वर्ष तक उसका कारेकाल माना जाएगा उसका कारेकाल होगा तो आई हुप आप यह समझ गए कि राष्टपति का कारेकाल कितना होता है और महाभियोग क्या होता है अगर उसे हड़ा दिया जाई या फिर त्यावप देदे तो 6 महीने के अंदर ही दूसे राष्टपती का निर्वाचन करना जरूरी है आप देखिए अगली हेंगे कि राष्टपती के कुछ विसेस आधिकार भी है अब वो क्या हैं आईए हम उनको देखने हैं देखिए पहला तो यह यह कि अगर राष्टपती के पद पर होते हुए उसके विरुद्द यानि रास्वती के पत पर रहते हुए ना तो उनको बंदी बनाया जा सकता है और नहीं उन्हें धंडित किया जा सकता है तो अक्सर एक्जाम में यह भी पूछा जाता है कि राश्वती के विश्यसादी का क्या है तो यह सारी चीज़ें आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं और आप इनको अच्छे से समझगी और आप चाहें तो इसके इसे स्क्रिंशॉट भी कर सकते हैं और इस देखिए यहां पर एक बड़ा अनौंस्मेंट है आपके लिए कि अगर आप अपने बीए फर्स सेमिस्टर में इंग्लिश लिट्रेचर पढ़ते हैं या फिर सोचियो लाजी पढ़ते हैं चाहरे सब्सक्राइब करते हैं आपको अपने बीए सब्सक्राइब मेरे चानल कर मिलेंगे साथी साथ मौडर्य पेपर इंपार्टेंग इस्तनांसर की वीडियो दिमें आपको प्रोवाइट करती हैं जो कि आपके एक्जामें स्टली से पढ़ने के लिए मिलेंंगे देखी अग्ला अगला टॉपिक है कि राष्ट कि सकतियां एवं उनके क्या कार्यां देखिंगे भारत सरकार के समस्तुसासन संबंदी कार्या राष्ट्बасть के नाम से ईजाते हैं और राष्ट्पती की शक्तियां निवनौत वें जिसमें से हम नियुक्ति संबंदी शक्तियां देखते हैं देखी राश्पती प्रधार मंत्री को नियुक्त करता है प्रधार मंत्री की सलापर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है यानि कि प्रधार मंत्री की सलापर वो अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है तो आज की वीडियो में हमने राश्पती से रिलेटेट बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजे पढ़ी हैं जो कि आपके एक्जाम में पूझी जाएंगी तो आप इनको अच्छे से